हेलो दोस्तों, मैं अंकित मान और मैं एक डीजे और प्रोड्यूसर हूँ। Logic Pro X की कंप्लीट बिगनर कोर्स की सीरीज़ में आपका स्वागत है। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस टॉपिक में हम anchor point के बारे में बात करेंगे। anchor point kya hota hai और उसे कैसे हम अपनी ऑडियो फाइल्स पर अप्लाई कर सकते हैं, तो देखते हैं। तो मैं आपको पहले बता दूं, हमने अपनी कुछ पिछली वीडियोस में मिडी रीजन के बारे में बात की थी। ये हमारा ऑडियो रीजन है जिस पर हम बात कर रहे हैं। अभी हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो हमारा मिडी रीजन का था, मिडी ट्रैक्स के बारे में बेसिकली। जैसा हमारा ये ऑडियो रीजन है तो वो मिडी रीजन था। तो आपको पता होगा जब हम मिडी रीजन को मूव करते हैं तो वो एक पर्टिकुलर ग्रिड में, बीट में, बार में मूव करता है, उसको हम सेलेक्ट करते हैं। जैसे यहाँ पे आपको स्नैप मोड दिख रहा होगा, हमने अपनी पिछली वीडियो में बात की है स्नैप मोड के बारे में भी। तो अगर आपने मेरी वो वीडियोज़ अभी तक नहीं देखी है तो उनको जाकर देखिए पहले, तो आपको सब पहले ही समझ में आ जाएगा ये और आप इस वीडियो को और अच्छे से जान पाएंगे। तो स्नैप मोड दिख रहा होगा ये। स्नैप मोड में अगर मैं मान लीजिए स्मार्ट पे सिलेक्ट है, स्मार्ट पे सिलेक्ट है मेरा, तो मैं इसको स्मार्टली कहीं भी मीन मूव कर सकता हूँ बिना मूव, बिना बार टाइम, कुछ भी बार ग्रेड किसी, मतलब बेसिकली मैं बिना किसी के मूव कर सकता हूँ आराम से। बट अगर मैं इसको बार पे लाता हूँ तो आप देखेंगे मेरा ये एक बार पे ही मूव हो रहा है। आप देख रहे हैं बीच में कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है, डायरेक्ट बार का आ रहा है। बट बट आपने एक चीज़ नोटिस की होगी, बार में आने के बाद ये मीन प्रॉपर एक रीज़न में नहीं आ पा रहा है। जैसे हमारे और आ रहे हैं, जैसे ये प्रॉपर आ चुके हैं, ये नहीं आ रहा है हमारा। तो आपने देख आज नहीं आ पा रहा है, तो हम क्या कर सकते हैं, तो मैं क्या करूँगा, आपने यहाँ पे देख रहे होंगे ऑप्शन में snap region to absolute value लिखा है और snap region to relative value. तो अभी हमारा रिलेटिव वैल्यू पे था, अगर मैं इसे स्नैप पे कर दूँगा तो आप देखेंगे मैं इसको पहले मूव करूँगा तो मेरा ये पहले एक बार में आएगा, पहले बार में आया, फिर आगे मूव करूँगा तो आप देखेंगे फिर उसके बाद ये बार में ही मूव करेगा। इसको उधर ले जाऊँगा तो देखेंगे आप अब हमारे पर्टिकुलर बार में आ रहा है। पहले हमारा थोड़ा थोड़ा साइड में था, अब पूरा स्टार्टिंग से हो रहा है। बट ये हो तो गया, लेकिन इसका हमारे लिए नुकसान है क्योंकि अब अब ये यहाँ पे ऑफ बीट हो गया। इसे प्ले करूँगा आपको थोड़ा बहुत, क्योंकि ये एक बेल है तो ये पर्टिकुलर ऐसा उतना फ़र्क नहीं बता पाएगी। तो मैं आपको सुनाता हूँ एक बार, आपको शायद पता चल जाए थोड़ा बहुत।
तो पता चल पा रहा है इसमें भी कि ऑफ बीट है। तो अब हम क्या कर सकते हैं इसके लिए, मैं क्या करूँगा, अब हम बात करते हैं anchor point की। बेसिकली anchor point अब अब हमारा यहाँ पे यूज़ होगा। anchor point बेसिकली क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। सपोज़ कीजिए मैं आपको यहाँ क्लिक करता हूँ, इस वाले हमारे ब्राउज़ पे क्लिक किया मैंने, तो आप देख रहे होंगे हमारी जितनी ऑडियो फाइल्स हैं सारी यहाँ पे आ गई हैं, जितनी हमारे इसके अंदर यूज़ की हैं, एक एक हर एक की आ गई है एक एक। तो इसमें आप देख रहे होंगे जैसे हमारे स्प्लिट है बीच में, ये कुछ कटे हुए हैं स्प्लिट्स हैं, तो ये सारी आपकी यहाँ पे भी स्प्लिट है। तो जो आप स्टार्टिंग में ये देख रहे हैं यहाँ पे, ये जो पॉइंट देख रहे हैं ये बेसिकली हमारा anchor point है। इसका मतलब है जैसे हम मीन हमारी कोई फाइल होगी, जैसे मैं यहाँ से प्ले कर रहा हूँ, जैसे ये वाली है, तो ये जब ये प्ले होंगी तो वो यहीं से प्ले होंगी हर एक फाइल, और ये फाइल हमारी वो जहाँ हमारा anchor point है यहाँ से प्ले होंगी, ये सब हमारे यहाँ से प्ले होंगी, यहाँ से मूव चलेंगी हमारी, यहाँ से जहाँ भी anchor point है। तो मैं इसको बंद करता हूँ, मैं आपको बताता हूँ हम यहाँ कैसे इसको एडिट करते हैं anchor point को। मैं ऑप्शन इस पर डबल क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे हमारा ये पॉपअप विंडो खुल गई है इसकी। तो इसमें आप देख रहे होंगे ये छोटा सा हमारा anchor point दिख रहा है आपको। मैं इसको क्या करूँगा, यहाँ से मूव करूँगा और यहाँ ले आता हूँ। तो आप देखेंगे हमारा ये बीट पे आ गया है, यहाँ से बीट स्टार्ट होती है। अब हमारी जो ये बीट होगी वो यहाँ से स्टार्ट नहीं होगी, जहाँ से हमारा anchor point लगा है वो वहीं से स्टार्ट होगी। अगर सपोज मैं इसको यहाँ लगा दूंगा तो जो हमारी ये फाइल होगी ना वो हमारी यहाँ से मूव होगी, यहाँ से प्ले होगी। यहाँ कर देता हूँ तो ये वाली फाइल होगी जो हमारी, वो ये पार्ट नहीं बजेगा उसका, ये मतलब बजेगा बट हम मूव करेंगे तो मूव करेंगे तो हमारा रीज़न यहीं से सिलेक्ट होगा उसका। मैं इसको यहाँ कर देता हूँ, मैं इसको कट कर देता हूँ। तो आपने नोटिस की होगी इसमें एक बहुत छोटी सी आपको यहाँ पे एक डॉट दिख रहा है, तो ये हमारा anchor point है। अब मैं इसको मूव करूँगा तो आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, तो आपने देखा हमारा ये यहीं यहीं से अब हमारा बार बन गया, हमारा यहीं से हमारा ये मूव होगा। जहाँ भी मैं अगला मूव करूँगा तो हमारा anchor point यहाँ गया। बेसिकली वैसे क्या होता था, यहाँ से हमारा मूव होता था ये, अब यहाँ से हो रहा है हमारा ये। अब मैं इसको प्ले करूँगा तो आप सुनेंगे हमारा ये पूरा ग्रिड पे होगा, पूरी टाइमिंग के साथ प्ले होगा हमारे। तो आपने देखा इसका हमने कैसे यूज़ किया, और बेसिकली हमारा बीट टू बीट काम चल रहा है, अब सही से मूव हो रहा है और बीट पे प्ले हो रहा है बेसिकली। तो ऐसे anchor point का हम ऐसे यूज़ कर सकते हैं। तो आप एक्सप्लोर कीजिए इसके एक बार अच्छे से देखिए, आपको और अच्छे से समझ में आएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।